जी, तो इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि अपनी नोटबुक अपने पास रखिएगा, बिकॉज आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी हो। अगर सुनी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी सुनी तो फिर भी गौर से सुनिएगा, and then you will enjoy this lecture इंशाल्लाह। पॉइंट साथ साथ बनाते जाएंगे तो दैट वुड बी ग्रेट। तो बेसिकली होता क्या है, जब आप artificial intelligence सीखते हैं यानी कि AI सीखते हैं तो आप डिफरेंट किस्म के जॉब्स कर सकते हैं। और ये लेक्चर इन्हीं चीज़ों पे मुश्तमिल है कि AI की जॉब फैमिलीज कौन-कौन सी हैं। मतलब ये कि जब आप artificial intelligence सीखते हैं तो किन-किन जॉब्स के अंदर आप जा सकते हैं, कौन-कौन सी जॉब्स कर सकते हैं। और यही नहीं, इसके बाद मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपने जॉब सर्च कैसे करनी है, जॉब अप्लाई करने के तरीकाकार भी बताने वाला हूँ, और आज के कोर्स के गोल्स भी बताने वाला हूँ कि हम क्या-क्या सीखेंगे इन 40 दिनों में और उसको किस तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हैं ऑन AI। स्टार्ट करते हैं पहली जॉब। आप रिसर्च साइंटिस्ट यानी कि रिसर्चर बन सकते हैं अगर आप बैचलर से आगे मास्टर या पीएचडी या आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं, या आप कोई साइंस में बड़ा इनकलाब लाना चाहते हैं, नोबेल प्राइज की तरफ अपने कदम आगे बढ़ाना चाहते हैं। जैसे आपने सुना होगा डिफरेंट किस्म की जो वैक्सीन्स बनी हैं वो भी रिसर्चर्स ने बनाई है। आप कोई प्रोडक्ट ऐसे बनाना चाहते हैं जो साइंस की दुनिया में एक इनकलाब लेके आए, then AI can help, can be really helpful. उसमें कौन-कौन सी जॉब्स हैं? मशीन लर्निंग साइंटिस्ट या रिसर्चर, data scientist एक बहुत बड़ी जॉब फैमिली है, डेटा एनालिस्ट भी है इसके अंदर, एंड then research engineer. वो लोग जो डेटा के साथ खेलते हैं और डेटा से इनपुट्स, आउटपुट्स, प्रेडिक्टर्स और उसके रिस्पॉन्स और मॉडल को रेडी करते हैं और डिफरेंट किस्म के एल्गोरिथम्स बनाते हैं, वो सारी की सारी जॉब जो हैं वो AI जो है उनको ग्रैब करने वाली है। अब आपका क्वेश्चन शायद ये हो कि मशीन लर्निंग की जॉब है तो AI वाले क्या करेंगे, तो कल वाला लेक्चर आप जरूर मेरा जो है उसे देखें। क्यों? क्योंकि कल वाले लेक्चर के अंदर मैंने सारी चीजें ये क्लियर की थी कि machine learning, deep learning, data science और, अ, बाकी जो डेटा एनालिसिस और बिग डेटा के फील्ड है वो सारे के सारे AI के अंदर आ रहे हैं। तो रिसर्च साइंटिस्ट, आप में से कितने लोग हैं जो इस वक्त पीएचडी कर रहे हैं या पीएचडी करने की ख्वाहिश रखते हैं? ऑब्वियसली उन्होंने बैचलर मास्टर किया होगा तो फिर ही कर रहे होंगे ना, काफी लोग होंगे। अगर आप उनमें से एक हैं तो अभी कमेंट्स सेक्शन के अंदर अपना कमेंट लिखें। अगर आप जूम पे हैं तो प्लीज चैट में लिखें, और अगर आप यूट्यूब पे हैं तो इट्स बेटर कि अगर आप इस एक वीडियो को लाइक दे दें तो मुझे काउंट वहीं से पता चल जाएगा कितने बंदों ने लाइक किया, they are doing PhD now और they are planning to do PhD, right ji? Okay, meanwhile आप ये काम कर रहे हैं तो मैं आपको और बताता चलूं कि डेटा इंजीनियर्स आजकल इस जॉब फैमिली में काफी लोग आ रहे हैं। डेटा इंजीनियर्स, इंजीनियर कौन होता है? इंजीनियर कौन होता है? जो कोई इंफ्रास्ट्रक्चर या डिफरेंट किस्म की थ्योरीज लगा के कोई फाइनल प्रोडक्ट बनाता है। मैं इंजीनियर की बड़ी मोटी सी डेफिनेशन कर रहा हूँ, हो सकता है काफी इंजीनियर्स को ये डेफिनेशन बुरी लगे क्योंकि वो साइलेंसर वाली डेफिनेशन चाहते हैं, मेरे से मैं वो नहीं दे सकता, तो आप समझदार हैं कि यहाँ पे मैंने डेफिनेशन आपको कौन सी बताई है। मशीन क्या होती है, सेम वही चीज अगर रखें तो जो मशीनें बनाते हैं, डेटा इंजीनियर्स वो हैं जो डेटा को कंट्रोल करने के लिए, करने के लिए डिफरेंट किस्म की चीजों बना, चीजों को बनाते हैं। फॉर एग्जांपल आर्किटेक्चर बनाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, या AI सिस्टम्स डेवलप करते हैं जिससे डेटा जितना आ रहा है उतना स्टोर हो रहा है।
अब आपको पता है रोजाना आप अकेले गूगल पे मैक्सिमम कोई 20 से 30 सर्चेज कर रहे होंगे। मेरे जैसा एक डेटा साइंटिस्ट या बायोइन्फॉर्मेटिशियन एक दफा एक दिन में गूगल पे एक घंटे के अंदर तकरीबन को 100 प्लस सर्चेज मार रहा होता है। जस्ट इमेजिन मेरे जैसे कई लोग दुनिया में बैठे हैं, तो बिलियंस टेराबाइट या मैंने इसको पीटाबाइट या क्विंटिलियन बाइट्स एक टर्म होती है, उसमें डेटा जा रहा है। तो भाई डेटा किसी ने स्टोर भी करना है, किसी ने इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाना है, उसके लिए जो जॉब होती है वो डेटा इंजीनियर्स की होती है। अब डेटा इंजीनियर्स के अंदर भी एआई बेस्ड सिस्टम आ चुके हैं। मतलब डेटा इंजीनियरिंग करते वक्त आपको एआई बेस्ड सिस्टम्स को बनाना पड़ता है कि सब कुछ ऑटोमेट हो जाए। हमारा मेन काम ये है कि जो एक इंसान काम कर रहा था डेटा इंजीनियर के तौर पे, उसको एआई से साथ हम चेंज कर दें। नेक्स्ट, आप में से काफी लोग हैं जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के बैकग्राउंड से, जितने भी मेरे कोर्सेज में आते हैं most of them are actually software engineers या आईटी के बैकग्राउंड से। आपको पता है जितने भी सॉफ्टवेयर आज तक बनते आए हैं बड़े बेसिक से, मतलब एक कैलकुलेटर बना लिया जिससे सॉफ्टवेयर इंजीनियर स्टार्ट करते हैं, या आपने कोई छोटी सी ऐप बना ली कि एक, एक तस्वीर का बैकग्राउंड उड़ाना है, ठीक है। सो फ्यूचर के अंदर जितने भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, अगर वो एआई नहीं सीख रहे तो उनका फील्ड बंद होने वाला है। क्यों? क्योंकि सब कुछ एआई बेस्ड होने वाला है। तो आप एआई के टूल्स की बेस पे नए नए सॉफ्टवेयर्स बनाएं और दुनिया में बहुत बड़ी मार्केट ओपन हो रही है। अगर आपको नहीं पता, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा इनकलाब लाने वाले हैं एआई बेस्ड सिस्टम्स का, एआई बेस्ड एप्लीकेशन का। आपको एक छोटी सी नीश में बता देता हूँ। आपको पता है कि माइक्रोसॉफ्ट के ऊपर या आपके अपने पीसी के ऊपर काफी सॉफ्टवेयर्स आपको मिल जाते हैं, लेकिन जो बेचारे थोड़े से ज्यादा पैसे खर्च के एप्पल की मैकबुक परचेज करते हैं, उनसे पूछिए उनके साथ क्या बीतती है। रीजन क्या है? वहां पे सॉफ्टवेयर बना के पब्लिश करना बहुत मुश्किल है। So there are many niche, niches, niches मैं कहूंगा, मतलब छोटे-छोटे एरियाज आने वाले हैं जहां पे आप बेसिकली अपना कदम अपने जमा सकते हैं। और क्योंकि हमने इस कोर्स के अंदर डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स भी बनाने हैं बेस्ड ऑन एआई, तो ये एक ऑप्शन हो सकती है आपके लिए कि आप एआई बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हैं फ्यूचर के अंदर। बिजनेस डेवलपमेंट, आपको पता है कि strategy, marketing, partnership and there are many things in a business जो बहुत ही अच्छे तरीके से चलती है। मैं एक मिसाल देता हूँ, एक नान टिक्की वाला वो अपना सारा हिसाब करके आता है कि मैंने सौ रुपए के आलू लिए हैं, बीस रुपए के मैंने मसाला लिया है, तीस रुपए का कुछ लिया, फिर दही की चटनी बनाई है, and I spend around one thousand rupees, ठीक है। अब उसके पास सौ नान टिक्कियां हैं बनती एक हजार में, समझिएगा बात। तो उसको कितनी कॉस्ट पड़ी उसकी? दस रुपए पर नान टिक्की, ऐसे ही है, तो तभी होगी ना हजार रुपए की। अब वो पागल होगा अगर दस रुपए की नान टिक्की बेचेगा, ठीक है। उसने क्या करना है, अपना मार्जिन रखना है, अपना कॉस्ट रखनी है, अपना आने जाने का खर्चा रखना है, किराया, इधर उधर की चीजें निकाल के फिर वो मार्केट प्राइस सेट करता है। सो इसी तरीके से वो उसने सीखा हुआ है काफी देर में।
इसी तरीके से जो बड़े बड़े बिजनेसेस हैं ना, वो डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग की तरफ जा रहे हैं, यानी कि जो हमारा पिछले साल सेल हुई उसको देखते हुए हम आगे डिसीजन लें। और बिजनेस डेवलपमेंट के लिए ये बहुत जरूरी है। मैं एक मिसाल देता हूँ, होटलिंग की चेन, किसी ने कोई होटल के अंदर डेटा एनालिसिस नहीं किया तो उसको खाक पता होना है कि दिसंबर के अंदर ज्यादा यहाँ पे आवाम आती है कि समर के अंदर आती है। अब आप खुद अंदाजा लगाएं, पाकिस्तान में होटलिंग की चेन के अंदर सबसे ज्यादा सेल कब होती है, कोई अंदाजा बता सकता है? जब खबरें आ रही होती हैं मरी के सारे रास्ते बंद हो गए, वो याद है ना वो दिन, छोटी ईद के बाद का या बड़ी ईद के बाद का, समझ रहे हैं। फिर एक वेडिंग सीजन होता है हमारा, रबीउल अव्वल में स्टार्ट हो जाता है या ये बड़ी ईद के बाद स्टार्ट हो जाता है या उससे पहले स्टार्ट हुआ होता है। सो, वो एक सीजन है, तो उन सीजन्स के अंदर उनको पता है कि हमारा सीजन अच्छा लग गया तो दैट्स गुड। अब अगर उसको एनालाइज ना किया जाए प्रॉपर वे में, then you can not develop your business. अब कोई बंदा ये कहे कि मैंने एक नया रेस्टोरेंट बनाना है या होटल बनाना है, वेडिंग जो शादी हॉल जिसे हम बोलते हैं, मैं मिसाल देता हूँ, वो पागल नहीं होगा अगर वो कंस्ट्रक्शन शादी हॉल की सीजन के दिनों में स्टार्ट करवा दे। बेहतर तो ये है कि ऑफ सीजन में वो कंस्ट्रक्ट करवाए उसे और सीजन के अंदर उसको लेके चले। इसी तरीके से बड़े बिजनेस के अंदर आप इन्वेस्टमेंट प्लान्स जो हैं वो डेटा की बेस पे डिसाइड करते हैं, लोगों के बिहेवियरल चेंजेस की बेस पे डिसाइड करते हैं। और जो हॉस्पिटैलिटी का बहुत बड़ा फील्ड है जिसके अंदर बिजनेस डेवलपमेंट अच्छी खासी चलती है। तो अगर आप डेटा साइंटिस्ट हैं तो आप किसी भी बिजनेस में आंखें बंद करके घुस सकते हैं, लेकिन उस बिजनेस की हाउ नो या डोमेन नॉलेज आपके पास होना जरूरी है, राइट जी। नेक्स्ट चलते हैं प्रोजेक्ट मैनेजर। फ्यूचर के अंदर आप कहते हैं सब कुछ AI ने ले लेना है। यार अगर AI ले लेगी तो AI को कोई एक बंदा तो हैंडल कर रहा होगा ना, वो जो AI का प्रोजेक्ट होगा उसको कोई एक बंदा तो हैंडल करेगा, ऑटोमेट सारा कुछ तो नहीं होगा ना। उनको बोलते हैं प्रोजेक्ट मैनेजर। वो अगर आपको AI का नॉलेज नहीं है तो तुसी खाक उस सिस्टम को ओवरसी करेंगे। So you need to be aware about these project manager roles as well as AI system development, cross functional system, coordination, road maps क्या हैं। एग्जाम्पल आपको पता होनी चाहिए कि मैंने मेरा पिछला AI बेस्ड सिस्टम ऐसे चला था, अब ये वाला कैसे चलेगा। इसकी मिसाल मैं देता हूँ। ये जितने भी ई कॉमर्स के अंदर लोग हैं ना, वो लोगों से या डिफरेंट वेबसाइट से एसईओ एनालिसिस करवा के या प्रोडक्ट एनालिसिस करवा के फिर अपनी मार्केट में अपनी प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं। ऐसे ही है, अगर आप खुद एक डेटा एनालिसिस एनालिस्ट हो या डेटा साइंटिस्ट हो या AI बेस्ड सिस्टम को जानते हो, you can develop your own system based on that AI knowledge, और उस सिस्टम के बेस पे आप पूरे मार्केट के एनालिसिस को करके अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर सकते हैं। And then you can also be a project manager, right जी। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट जॉब, जितना ज्यादा डेटा आ रहा है ना, जितना ज्यादा डेटा आ रहा है, AI बेचारी उतनी ज्यादा परेशान हो रही है।
क्यों परेशान हो रही है AI? AI को ये समझ नहीं आती ये जो डेटा आ रहा है ये इसका लेबल क्या है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, छोटी सी मिसाल है। आप अगर फ्रूट चाट बनाने लगे हैं तो आप क्या करते हैं, आप सेब लेके आते हैं, केला लेके आते हैं, साथ में हो सकता है, अ, बादाम लेके आए, कोई ड्राई फ्रूट वगैरह ले आए, खजूरें डाल दें उसमें, एक वो जो सोगी क्या होता है उसको बोलते हैं, सुल्ताना बोलते हैं इंग्लिश में उसे बाय द वे, तो उसको आप डालते हैं बीच में। देयर आर मेनी थिंग्स। जब आप सब कुछ काट के मिक्स कर देते हैं, is it possible for you to separate all those things? क्या ख्याल है, पॉसिबल होगा ना आपके पास? क्यों? क्योंकि आपको पता है सेब क्या है, केला क्या है, आम क्या है, बाकी चीजें जो आपने फ्रूट चाट में डाली वो कैसी दिखती हैं, क्योंकि काटी आपने है। जब आप काट रहे होते हैं या जब आपके पास पुराना नॉलेज, आपको पता है ये सेब है, ये केला, ये माल्टा, ये कट के भी ऐसा दिखता है। अगर AI नू सबूते फलों का पता हो, यानी कि वो साबित फलों के नामों को जानता है, काटने के बाद तो AI को नहीं ना पता लगना, तो उस काम के लिए यू नीड स्पेशलिस्ट जो उस डेटा को लेबल करें कि अगर ये इतना क्यूब, क्यूब नजर आएगा तो ये सेब है, अगर ये गोल गोल है और थोड़ा सा चिपचिपा है तो ये आपका केला है। फिर इसी तरीके से माल्टा वो होगा जिसके ऊपर एक तय होगी। सो दीज आर थिंग्स जिसके लिए डेटा एनोटेशन स्पेशलिस्ट चाहिए उन्हें, खास तौर पे कंप्यूटर विजन के एनालिसिस के लिए। और ये वो वाली जॉब है जो बहुत ज्यादा बूम पकड़ने वाली है, ठीक है, डेटा एनोटेशन स्पेशलिस्ट। और अक्सर लोगों को इस जॉब का नहीं पता, बिलीव मी, अगर आप डेटा एनोटेशन स्पेशलिस्ट ये काम सीख जाते हैं कि डेटा को लेबल कैसे करना है क्लस्टरिंग के बेस पे या बाकी चीजों के बेस पे, आप फाइवर अपवर्क पे भी अच्छा खासा कमा सकते हैं, because there are many people looking for these things. Then चलते हैं अप्लाइड साइंटिस्ट की तरफ। ये वो लोग हैं जो अपने फील्ड में कमाल तो कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन अगर वो AI बेस्ड सिस्टम सीख जाते हैं, AI के नॉलेज को सीख जाते हैं, तो वो इस AI के नॉलेज को डायरेक्टली रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम पे लगाएंगे। मैं मिसाल देता हूं, मेरा बैकग्राउंड अगर एग्रीकल्चर सिस्टम से है, I know better than other software engineers या AI के लोग कि यार ये फलां फर्टिलाइजर अगर इतनी मिकदार में पौधे को डाला जाए तो वो ज्यादा ग्रो करता है, ये मुझे पता है। तो अगर मैं इस पे AI लगाऊंगा ना, तो मैं उस सिस्टम को, यानी कि AI सिस्टम को रियल वर्ल्ड के ऊपर लगा रहा हूं, ठीक है। इस वजह से अगर आप एक अप्लाइड साइंटिस्ट हैं या आप अप्लाइड किसी भी किस्म की साइंसेस के अंदर हैं, फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर है, फार्मास्यूटिकल है, देयर आर मेनी अदर साइंसेस, तो आप उसके अंदर अगर AI को लगाते हैं, आप अपने फील्ड में टॉप पे आ जाते हैं। और ये मैंने ये, अ, एग्जांपल आपको इस वजह से दी है, आई नो दिस थिंग्स के जिन लोगों को AI या मशीन लर्निंग या डीप लर्निंग या डेटा एनालिसिस आता है वो टॉप नॉच पे होते हैं अपने फील्ड के अंदर। तो आपका कोई भी फील्ड है, आप इसके अंदर ऊपर आ जाते हैं। ये नाम तो आपने बड़ा सुना होगा, यूएक्स यूआई डिजाइनर्स, ऐसे ही है यार। आपने कहा है कि जी जनाब यूएक्स यूआई डिजाइनर्स की तो जॉब्स खत्म हो गई हैं, ऐसा ही है।
तो जिसने ख़त्म की हैं उसने कोई AI बेस्ड सिस्टम बनाया है ना यूएक्स यूआई डिज़ाइन का, जिसकी बेस पे ख़त्म हुई है, तो आप वो बनाने वाले बने। यानी कि अगर आपको बेसिक्स पता है, अ, इंटरफेसेस का, यानी कि ये ऐप है, एक मोबाइल ऐप बनाने जा रहे हैं और उसका आप डिज़ाइन करते हैं, उसके बाद फंक्शंस लगते हैं, तो आपको अगर वो बेसिकली पता है तो आप उसकी एक ऐप बना सकते हैं कि यहाँ पे बॉक्स बने, यहाँ पे मेल का निशान आए, यहाँ पे आए टेक्स्ट सेंड कर दें, यहाँ पे आए कि अपनी पिक्चर अपलोड कर दें, समथिंग लाइक that. तो यहाँ पे भी AI बेस्ड सिस्टम आप लगा सकते हैं। स्पेशली आपका कन्वर्सेशनल यूआई डिजाइनर। कन्वर्सेशनल मतलब ये कि जितनी सोशल मीडिया की ऐप्स हैं या प्रॉम्प्ट बेस्ड ऐप है, आपको पता है कि प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग इतना बूम पकड़ लिया आहिस्ता आहिस्ता कि आपकी सोच से सोच भी दंग रह जाए। तो अगर कन्वर्सेशन नहीं होगी उसके अंदर, यूआई डिजाइन अच्छा नहीं होगा, तो सारे फिर चैट, चैट जीपीटी की तरह ही नजर आएंगे आपको। क्या ख्याल है कि यहाँ से प्रॉम्प्ट लिखा आगे से नजर आ गया। तो इस वजह से इसमें भी इनोवेशन की बहुत ज्यादा जरूरत है। आगे चलते हैं जी, एथिकल AI एक्सपर्ट्स। ये वो वाली जॉब है जनाब एथिकल AI एक्सपर्ट की, जिसको AI नहीं आ-, आती होगी वो AI के नुकसान किसी को क्या बताएगा भाई, या फायदे क्या बताएगा, एथिक्स उसको क्या बताओगे, मतलब AI की अखलाकियात। अब आप घर बैठे हैं, ठीक है, आप AI की एप्लीकेशन क्या करते हैं, अपनी मम्मा को अपने अब्बा जी बन के कॉल कर रहे हैं कि मैंने फलां जगह ते पैसे भेज दे, तो वो एथिक्स खराब हो गए। मिसाल के तौर पे आपने छोटे भाई से पैसे लेने हैं ना, और आप अपने अब्बा जी की आवाज में AI बेस्ड अपनी आवाज को चेंज करके अपने छोटे भाई से पैसे मंगवा लेते हैं या बड़े भाई से मंगवा लेते हैं। जो स्कैम चल रहा है, आप फनी, फनी तौर पे वो कर रहे हैं, लेकिन आपको नहीं पता इसके डेंजर कितना बड़ा है। तो आहिस्ता आहिस्ता अगर आपको एथिक्स का नहीं पता होगा, आप फन फन में लोगों को तंग करते रहेंगे और वो एक क्राइम बनता जाएगा। तो इस वजह से एथिकल इश्यूज पे एक्सपर्ट्स चाहिए हमें कि कितना करेंगे तो ये दो नंबरी है, कितना करेंगे तो ठीक है, मजाक है। नहीं बात समझ आई? वो अक्सर औकात दोस्त होते हैं ना पुरानी, आप पुरानी अपने चचा तायों की शादियों की मूवीज निकाल के देखें, वो दूल्हे के कपड़े फाड़ देते थे मेहंदी वाले दिन, अगर आपको नहीं याद जरा पूछिएगा उनसे, दोस्त अहबाब जो होते थे, या जानबूझ के आजकल वो जो फॉग सी मिलती है जिसे समुद्री झाग बोला जाता है, उसके मुंह पे बेचारे पे सर पे लगा देते हैं। सो वो एक मजाक की लिमिट और उससे आगे एथिकल इश्यूज की क्राइम के सीन के तक जा सकता है। अगर फॉर एग्जाम्पल आप मजाक मजाक में उस बेचारे को इतना मारें वो बेहोश हो जाए, तो वो मजाक नहीं रहा, फिर क्राइम बन जाता है। So there are many issues in AI जो एथिकल इश्यूज के डी-, तौर पे डील करने पड़ेंगे। हमें ट्रांसपेरेंसी बतानी पड़ेगी, फेयरनेस बतानी पड़ेगी कि कितना आप यूज कर सकते हैं, बाइसनेस बतानी पड़ेगी और एथिकल इश्यूज को डील करना पड़ेगा। मैं एक मिसाल देता हूं आपको। आप आज चैट जीपीटी से अगर पूछें कि मुझे 100 ऐसे केमिकल कंपाउंड्स के नाम बताओ जिससे सर दर्द रुक जाए, ठीक है, वो आपको बता देगा। Is it possible कि आप उसी चैट जीपीटी से पूछें कि मुझे 100 ऐसे केमिकल कंपाउंड के नाम बताओ which are slow poisoning poisons, तो क्या वो बताएगा? That is ethical AI expert knowledge. जो आप लोगों की जॉब होनी है, वो ये वही लोग होंगे जो डेटा का लेबल करेंगे और लिमिट सेट करेंगे, क्योंकि AI एक बहुत बड़ा नॉलेज है। अगर आपके पास इस तरह के एक्सपर्ट नहीं होंगे, so people are going to, uh, uh, have a lot of crime rates in their cities और कंट्रीज। फिर टेक्निकल राइटर्स, आप में से सभी लोगों को पता है कंटेंट राइटिंग और ब्लॉग राइटिंग की अच्छी खासी जॉब्स आती हैं, ऐसे ही है। और हर एक कंपनी के अंदर एक टेक्निकल राइटर चाहिए होता है उनकी वेबसाइट को मैनेज करने के लिए। बेशक AI जितनी मर्जी आ जाए, टेक्निकल राइटर जरूरी जरूर उन्हें चाहिए होंगे। रीजन क्या है, AI पे आप 100% यकीन नहीं कर सकते। तो अगर आपको AI बेस्ड नॉलेज का पता है, आपको टूल्स का पता है, आपको अपने टूल डेवलप आप कर सकते हैं, तो आप उस पूरी कंपनी या पूरी इंडस्ट्री को हैंडल कर सकते हैं। मैं एक मिसाल देता हूं आपको। आप अगर एक ऐसी डॉक्यूमेंटेशन और गाइडलाइन एक्सप्लेन कर दें कि AI टेक्नोलॉजीज को हमारी कंपनी यहां तक यूज कर रही है, वो AI खुद तो नहीं ना बनाएगी। मिसाल के तौर पे एक कंपनी है, मेरी कंपनी का नाम है codanics। मैं कहता हूं कि हमारी कंपनी की वैल्यू है कि हम AI में ये ये चीजें यूज कर रहे हैं एथिकल कंसर्न की बेस पे और ये वाली नहीं कर रहे। मिसाल के तौर पे हम सॉफ्टवेयर सिर्फ वो यूज कर रहे हैं जो हमें एक आइडिया दे हमारे डिसीजन मेकिंग में। पूरे का पूरा डिसीजन AI नहीं ले रही। मैं एक मिसाल देता हूँ, अननोन रोबोट, किलर रोबोट्स के नाम से नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज है। वो क्या करते हैं, रोबोट्स ऐसे आर्मी वालों ने बनाए हुए हैं, यूएस आर्मी ने और बाकी कंट्रीज की आर्मीज ने भी, चाइना भी उसमें सरे फहरिस्त है, रशिया भी है। उन्होंने क्या बनाए हैं कि AI बेस्ड डॉग्स बनाए हुए हैं जो सर्वेलेंस करते हैं और सामने कोई भी आ जाए डिटेक्ट करके हो गया फारग, खुद से डिसीजन लेते हैं वो। So these are things we need to have documented on our websites, on our company pages या हमारी जो लीगल गाइडलाइंस एंड डॉक्यूमेंटेशन की उसके अंदर। और फ्यूचर के अंदर टेक्निकल राइटर्स आपको तब भी चाहिए होंगे जब आपने अपने AI के सॉफ्टवेयर्स वगैरह को पेटेंट वगैरह करवाना है, क्योंकि वो डोमेन के अंदर आपको AI हेल्प नहीं करने वाली, इन अ वे हेल्प कर देगी लेकिन नॉट टोटली, तो आपको खुद से पता होना चाहिए। अब मिसाल के तौर पे टेक्निकल राइटर ये तो बता सकता है कि, अ, टेक, अ, AI हमें ये तो बता सकती है कि सीईओ और फाउंडर का जॉब टाइटल क्या है और वो क्या करने वाला है, लेकिन वो सीईओ का नाम तो नहीं ना बताएगा। There should be somebody who need to handle this content type या technical writing. So technical writing, scientific writing, ये दोनों सेम सेम चलती रहती हैं। फिर हमारे पास आती है प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग, यानी कि प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स। आप खुद सोचें आज के दौर में जो बंदा या जो बंदी चैट जीपीटी को अच्छे तरीके से यूज करना जानते हैं, they can actually do a lot of things on a high speed than other people. मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं कि जिनकी पीएचडियां अटकी हुई थी, चैट जीपीटी के आने से वो सारा कुछ इजी हो रहा है उनके लिए। ऐसे लोग भी देखे हैं जो काफी दिनों से एनालिसिस नहीं कर पा रहे थे काफी चीजों का, now ChatGPT is giving them codes. क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि कैसे सवाल पूछना है। वो दौर गया कि आप गूगल पे जो भी लिखो आपको आंसर मिल जाता है। अब ये दौर है कि इतना कुछ पड़ा हुआ है AI में, आपने प्रॉम्प्ट ऐसा बनाना है कि स्पेसिफिक वही चीजें आपको मिले, ठीक है, और उसको बोलते हैं प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। और दुनिया में जाहिर बात है सॉफ्टवेयर मिल गए, सारा कुछ हो गया, अब एक सीईओ या फाउंडर कल्ला देने ना कंपनी चला सकता अपनी, He or she needs few people जिनको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का पता हो, यानी कि वो प्रॉम्प्ट बना सके अपनी कंपनी के लिए। Now the thing is, prompt engineering एक ऐसा इमर्जिंग फील्ड है AI के अंदर जिसके अंदर आपको सॉफ्टवेयर्स या डिफरेंट जो मॉडल्स हैं जीपीटी थ्री, जीपीटी फोर, उनके साथ बातें करने का पता होना जरूरी है। अगर आपको ये नहीं पता, आ, सॉरी, आगे आप नहीं जा सकते। तो प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग इवन दो आप कहीं पे जॉब करते हैं या नहीं करते, अगले दौर की जरूरत बनने वाला है। क्यों? क्योंकि सब कुछ ऑनलाइन हो जाना है। ये वही चीज है जिसको आज के दौर में व्हाट्सएप का नहीं ना पता, उसको अगले दौर में अगर प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का ना पता हुआ तो ही और she will, will be really behind, मतलब बहुत पीछे रह जाएंगे वो लोग, मतलब ट्रेन कहीं आगे निकल चुकी होगी। So the prompt engineering is new field, we should learn, we should all, we all should learn. क्यों? क्या होता है प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग में, अब उसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। रीजन ये है कि आप में से काफी लोग बड़ी देर बाद, अ, सॉरी, बड़ी देर बाद कह रहा हूँ कि कमेंट बार बार कर रहे होते हैं कि प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के बारे में बताया जाए। सो, अभी इस पे थोड़ी सी गुफ्तगू करने वाले हैं and then we will see it together. आप में से कोई ऐसा है जो कहता है कि नहीं यार प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग रहने दे, स्किप करें, क्योंकि काफी लोग अपने कैमरे बंद करके बैठे हुए हैं, दैट्स नॉट गुड। मैंने कल भी रिक्वेस्ट की थी कि अपने कैमरे ऑन रखा करें, वरना फिर मैं रिकॉर्डिंग दे दिया करूंगा आपको। क्या ख्याल है आपका? नहीं, रिकॉर्डिंग नहीं ना चाहिए तो फिर सुने जरा, कैमरे ऑन रखिएगा अपने। सबसे अच्छा लफ्ज यहां पे जो मुझे मिला है दैट इज क्राफ्टिंग। एक होता है मेकिंग, एक होती है क्राफ्टिंग। क्राफ्टिंग के अंदर आपको पता है कि एक ज्यादा केयर इन्वॉल्व हो जाती है, समझ रहे हैं बात को? एक होती है रोटी बनाना या पराठा बनाना, एक होता है बल वाला पराठा बनाना, या एक होता है आलू वाला पराठा बनाना, ठीक है। तो जैसे जैसे स्किल बढ़ती जाती है वैसे वैसे उसमें स्किल्स के साथ साथ उसकी क्वालिटी बढ़ती जाती है। इसी तरीके से प्रॉम्प्ट है, आपने सिर्फ पेट भरने के लिए रोटी बनानी है या अच्छे टेस्ट के लिए बनानी है या उसके अंदर एक नई एक और एडिशन कर देनी है, यानी कि जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा, वही बात है। तो जितना आप अच्छे तरीके से क्राफ्ट करके ऑप्टिमाइज प्रॉम्प्ट को देंगे जीपीटी एल्गोरिथम्स को, आपको उतने बेहतर आंसर आएंगे। अब प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग क्या है? वो यही है कि आप इटरेटिवली एक प्रॉम्प्ट देते हैं, वो टेस्ट करते हैं, वो काम नहीं कर रहा, दूसरा देते हैं वो अच्छा काम कर रहा है, तीसरा देते हैं वो थोड़ा सा और अच्छा काम कर रहा है, चौथा देते हैं वो और अच्छा काम कर रहा है। आपने ऐसा प्रॉम्प्ट बनाना है जो best of the best results आपको दे, दैट इज प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। समझ आई बात की? यानी कि एक बंदा डायरेक्टली लिखता है, चैट जीपीटी को कहता है यार मैंने प्लॉट बनाना है, उसका कोड दे दो, चैट जीपीटी कोड दे देता है। फिर अगला बंदा कहता है कि मैंने बनाना है जनाब बार प्लॉट, मुझे उसका कोड दो, वो बार प्लॉट का कोड दे देता है। फिर वो कहता है मुझे बार प्लॉट का कोड दो जिसमें ग्रुप्ड बार्स हों, ठीक है, वो उसका दे देता है। तो इसी तरीके से प्रॉम्प्ट को एक हाई फाई लेवल पे लेके जाना जहां पे स्पेसिफिक वही चीज आपको मिले जो आपकी रिक्वायरमेंट है, उसको बोलते हैं प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग, यानी कि उस तरीके से सवाल पूछना, ठीक है। मिसाल आपको देता हूं, बड़ी अच्छी मिसाल है। आप बाहर शॉप पे जाने वाले हैं कोई चीज लेने के लिए और आपका भतीजा भतीजी या आपका अपना बेटा बेटी आपको कहते हैं कि जी मैंने भी साथ जाना, वो चले जाते हैं। और वो वो वाले टॉडलर्स हैं जिनके जिनके पास अल्फाज नहीं होते लेकिन इशारे सारे होते हैं, आए बाएं शाएं करके अगले बंदे को तंग करते हैं। जो मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो क्या कर रहा है, वो ऐसे करके इशारा कर रहा है कि मुझे वो चाहिए, और वो ये नहीं कह रहा है मुझे चाहिए बिस्किट, वो कहता है बिस्किट, पूरा लफ्ज नहीं बोला जा रहा। सो जो टूटे हुए प्रॉम्प्ट हैं वो उसी बच्चे की तरह है जिसको बोलना नहीं आता, इशारा कर रहा है चैट जीपीटी को, वहां पे वो वाली चीज चाहिए मुझे। अब आप साथ खड़े हुए हैं, आपको पता है, आपको बोलने भी आता है और आपको पता है कि मैंने इसको पैसे दे के चीज लेनी है। आपने अक्सर औकात देखा होगा बच्चे क्या करते हैं, बच्चे डायरेक्टली जाते हैं, चीज पकड़ते हैं और वापस आ जाते हैं, समथिंग लाइक दैट। और उनको ये भी नहीं पता क्या लेना है, क्यों लेना है, उनके लिए चीज चीज है। लेकिन आपको पता है कि इस बच्चे ने वो बिस्किट खाना है, आप कहते हैं अच्छा बेटा वो बिस्किट लेना है, वो ऐसे सर हिला देता है। फिर आप कहते हैं कि अच्छा वो सुपर क्रीम रोल, क्रीम वाला लेना है या सादे वाला, तो आप वो ले देते हैं। फिर हाफ रोल होता है कि टिकी पैक लेना है, वो कहता है टिकी पैक, वो आप दे देते हैं। तो ये वो चीजें होती हैं जो एक एक्सपर्ट प्रॉम्प्ट को बनाती हैं। वो बच्चा जो बोल नहीं सक रहा क्योंकि वो टॉडलर है और उसको ये नहीं पता कि मेरी जेब में पैसे हैं कि नहीं है, आप उसको एक्सपर्ट ओपिनियन दे रहे हैं। यानी कि कंपनी वो कंपनी है जिसको पता नहीं है प्रॉम्प्ट कैसे बनाना है, आप उसको अपने एक्सपर्ट ओपिनियन देंगे कि ये कंपनी को बिस्किट चाहिए। That is called prompt engineering. समझ आ गई बात की? सो, ये प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग ऐसी चीज है जो दुनिया में बूम पकड़ने वाली है एंड AI सॉफ्टवेयर की भरमार होने वाली है दुनिया के अंदर। और कंपनीज के पास पैसा वैसे बेबहा होता है, कंपनी बनती तब है अच्छा खासा पैसा हो, सॉफ्टवेयर ले लेंगे लेकिन चलाने का नहीं पता होगा, ठीक है। So they need prompt engineering और उन्होंने context, example, reasoning and there are many other things involve in that, जिसमें स्ट्रक्चर, सिंटैक्स, प्राइमिंग एंड मतलब हर एक चीज इन्वॉल्व होगी उसमें एक प्रॉम्प्ट के अंदर। फिर बैलेंसिंग होगी उसके अंदर and then at the end आप प्रॉब्लमेटिक मॉड्यूल्स उसमें से निकालेंगे, यानी कि आप कहेंगे ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब ये चीजें निकाल दो, पॉजिटिव का मतलब ये ये ऐड कर दो कॉन्टेक्स्ट में। एंड देन आप फीडबैक लूप लेते हैं। वो क्या होता है, प्रॉम्प्ट लिखा, जवाब मिला, आप कहते हैं हम्म, मजा नहीं आया, देन अगेन, फिर अगेन, फिर आप कहते हैं नहीं स्टाइल चेंज करो, फिर आप कहते हैं इसको थोड़ा सा धीमा रखो, फिर आप कहते हैं नहीं मजा नहीं आया अभी भी, इसकी इंग्लिश थोड़ी सी एकेडमिक कर दो, फिर आप कहते हैं नहीं सिंप्लीफाई कर दो। सो दीज आर थिंग्स जो फीडबैक लूप्स की बेस पे चलती हैं और AI बेस जो सिस्टम है वो उसको सीखते भी हैं। And then at the end आप इवेल्युएट करते हैं प्रॉम्प्ट्स को सिस्टमेटिकली। ये नहीं होता कि आपने पहले ही प्रॉम्प्ट लिखा और बल्ले बल्ले शावा शावा हो गई है, नहीं, आप उसको सिस्टमेटिकली इंप्रूव करते हैं कि ये मैंने पूछा था इसने ये दिया, ये मैंने पूछा था इसने ये दिया। और उसके लिए बेसिकली आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के फील्ड के अंदर ये कुछ चीजें चाहिए होती हैं। सबसे पहले आपके पास जो फ्यू शॉर्ट लर्निंग होती है, यानी कि कुछ एग्जाम्पल दे के जीपीटी को बताना कि मुझे ये चाहिए, ठीक है। जीपीटी कहता है अच्छा ठीक है, ओके आ गई।
देन प्राइमिंग, यानी कि आप उसको इनिशियल टेक्स्ट देते हैं कि ट्राई करते हैं कि ये क्या मुझे अच्छा रिप्लाई दे रहा है, and then you provide some kind of limitation कि ये ना करो, and then at the end आप ह्यूमन इन लूप करते हैं कि यार इसको रिफाइन करो इस तरीके से, और फिर आप उसको एट द एंड डिबाइस करते हैं, यानी कि आप उसे बताते हैं कि मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे फलां चीज चाहिए, मुझे एग्जैक्टली वो दो, ठीक है। और हमेशा AI की लैंग्वेज पॉजिटिविटी की तरफ ज्यादा होती है, तो उसको एक प्रॉपर रिसर्च में लाने के लिए you need prompt engineers. So अब चलते हैं एनाटॉमी ऑफ द प्रॉम्प्ट। सबसे पहले आपने कॉन्टेक्स्ट देना होता है, मैंने करना क्या है। फिर आपने रोल बताना होता है कि चैट जीपीटी क्या रोल है तुम्हारा, ठीक है। फिर आपने बताना होता है एक्शन, मतलब करोगे क्या तुम। कॉन्टेक्स्ट मतलब मुझे क्या चाहिए, basically background, role, action and output. So ये सारी चीजें मिलके आपका एक प्रॉम्प्ट बनाती हैं। प्रॉम्प्ट वो चीज है जो आपका सवाल है, और दुनिया में प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग की फील्ड इसी वजह से आगे जानी है, सवाल पूछना आना चाहिए आपको, ठीक है। आप यही हिसाब लगा लें कि हम AI की दुनिया के अंदर एक रुपए का सवाल वाले लोग बनने वाले हैं, मीन्स टू से हम सवाल पूछने वाले लोग बनने वाले हैं, ठीक है। सो अगर आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग आती है दैट्स रियली गुड, राइट जी। और प्रॉम्प्ट इस तरीके से जाता है, लैंग्वेज मॉडल के अंदर जाएगा और आउटपुट मिल जाएगी। वो दौर बहुत पुराना हो जाना कि आप अपना मॉडल ट्रेन करने बैठ जाएं। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई चीज बनी हुई है तो आप उस पर क्यों ना जाएं, राइट। मैं मिसाल देता हूँ, छोटी सी मिसाल दूंगा, आपको समझ आ जाएगी। आप में से कितने लोग हैं जो गूगल का सर्च इंजन यूज करते हैं, जिसको हम कहते हैं यार गूगल कर लो? कितने लोग हैं आप में से? सारे लोग हैं, ठीक है, सभी ने किया हुआ है गूगल यूज, राइट। कभी किसी ने यह सोचा कि मैं अपना गूगल बनाऊंगा और बैठा रहे, मैं नहीं सर्च करता गूगल पे? नहीं ना सोचा होगा। रीजन क्या है? जरूरत नहीं है। सो दुनिया में ऐसे ऐसे AI टूल्स मौजूद हैं जिनको बनाने की जरूरत नहीं है, आप अपना काम निकाल सकते हैं। मिसाल के तौर पे आप प्रॉम्प्ट इंजीनियर हैं, आपको पता होना चाहिए होगा कि कौन सा टूल बेस्ट है, क्योंकि आपका काम फिर टूल बनाना नहीं होगा, आपका काम होगा प्रॉम्प्ट लिखना और उससे आउटपुट लेना। समझ आई बात की? हाँ, अगर आप टूल भी बनाना चाहें यू कैन डू इट, जो आपकी एक एक्स्ट्रा स्किल होगी, लेकिन प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स का काम होगा बेस्ट टूल को चूज करके उसको अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना। अब आगे चलते हैं AI पॉलिसी मेकर्स की तरफ। अब आपको मैंने आ, कल भी बताया था कि दुनिया में इतनी इतनी ज्यादा जॉब्स आई हुई हैं, जिसमें सबसे बड़ी जॉब इस वक्त जो AI के लिए बहुत जरूरी है, that is AI policy makers. वो लोग जिन्होंने AI के रूल्स बनाने हैं, पॉलिसीज बनानी है, रेगुलेशंस बनानी है।
ठीक है। और उन लोगों के लिए जरूरी है देखना कि कौन-कौन सी चीजें जरूरी हैं। सबसे पहले लेजिस्लेटर है, ठीक है, दूसरा रेगुलेटर है। लेजिस्लेटर वो होता है जो प्रपोज करता है लॉज को, रेगुलेटर फिर हमारे पास एथिसिस्ट्स होंगे जो एथिक्स बनाएंगे बेसिकली, सिविल सर्वेंट्स हैं, डिप्लोमेट्स, प्राइवेसी, प्राइवेसी कमिश्नर्स जो हैं हमारे, लेबर एनालिस्ट हो जाएगा, डाइवर्स, डाइवर्सिटी एडवोकेट्स होंगे, पब्लिक एडवोकेट्स होंगे एंड स्ट्रेटेजिक एडवाइजर्स होंगे। और ये 10 के 10 ऐसी जॉब्स हैं जो दुनिया के अंदर छाने वाली हैं। खासतौर पे हर कंपनी का एक बोर्ड ऐसा होगा जो इस वजह से AI को रेगुलेट करेगा। क्यों? क्योंकि अगर उन्होंने AI की दुनिया में कुछ गलत कर दिया उनको हैवी फाइन्स होने हैं। क्या ख्याल है? आप में से कितने लोगों को पता है कि टिकटॉक के सीईओज और फेसबुक के सीईओ, ट्विटर के सीईओ और बाकायदा इस तरह के जो बड़ी-बड़ी कंपनीज के सीईओ हैं, इनको यूएस सेनेट के सामने पेश होना पड़ा है, खास तौर पे लेजिस्लेटर्स के सामने, सिर्फ ये बताने के लिए कि हम मिसयूज नहीं कर रहे डेटा को। पता है आपको इस चीज का? तो भाई दुनिया में जितनी AI ज्यादा होनी है तो हर कंपनी को इन लोगों की जरूरत नहीं पड़नी। क्या ख्याल है आपका? बजाय इसके कि वो मिलियन बिलियंस में फाइन दें, वो बेहतर ये नहीं होगा कुछ ऐसे लोगों को पकड़ के अपने पास रखें जो उन सेनेट से पहले ही एनालिसिस करके हमें बता दे कि हमारी कंपनी में ये मसला है। तो वो होने वाला है, हर कंट्री के अंदर होने वाला है। तो अभी से अगर आप ग्रैब करते हैं इन चीजों को तो आप खुद सोचें, अगर आपको AI का नहीं नॉलेज होगा तो आप कहाँ पे जाके जॉब करेंगे वहां पे। तो ये एक अपॉर्चुनिटी आपके पास आ जाएगी। अब एक स्टडी केस आपको बताता हूं, इसी के साथ ही कुछ लॉयर्स हैं जिनको AI सीखनी चाहिए। अगर आपको नहीं पता तो चैट जीपीटी ने, अ, यूएस लॉ का जो एग्जामिनेशन है उसे भी पास किया हुआ है बाय the way. तो यहां पे आपको बताता हूं कि लीगल सर्विसेज सारी की सारी ऑटोमेट होने वाली हैं। क्यों? क्योंकि जितना कानून होता है वो लिखा हुआ होता है। लिखा हुआ होता है इसका मतलब है सारा एक टेक्स्ट फॉर्म में है। टेक्स्ट फॉर्म में इसका मतलब उसे एनालाइज कर सकते हैं। सो that's why आपका जितना भी AI ट्रांसफॉर्म फॉर्म हो रही है लीगल सर्विसेज के अंदर, you should learn as a lawyer that AI is working in that way. ठीक है, अपने क्लाइंट्स को बताने के लिए कि AI के रिस्क क्या हैं। जैसे मैंने बताया कि बड़ी कंपनीज AI यूज करेंगी तो रिस्क भी होंगे साथ, तो उनको अगर खुद नहीं पता होगा लॉयर्स को, वो किसी को क्या बताएंगे? क्या ख्याल है? मिसाल के तौर पे अब तलवारों का जमाना थोड़ी है, अब गार्ड को कंपनी बाहर तलवार दे के खड़ी थोड़ी ना करती है, उसको राइफल नहीं पढ़ाई होती है एक बड़े वाली। और फिर सिक्योरिटी सिस्टम है, वो जो गेट्स लगाए होते हैं बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज के बाहर, उन्होंने तलवारां तो नहीं ना फड़ियां होनियां। रीजन क्या है? दौर चेंज हो रहा है। जब अगला दौर आएगा वहां पे उन्हें लॉयर्स चाहिए। लॉयर्स क्यों चाहिए? जो AI को जानते हैं। And then they need to access the reliability of AI system used in law. उनको देखने के लिए लॉ के अंदर भी उन्होंने देखना है। फिर बाद में देयर आर मेनी थिंग्स, अगर ओपोनेंट कोई मिसयूज कर रहा है AI का तो उनको वो पॉइंट्स चाहिए कि अपने ओपोनेंट्स के खिलाफ जाने के लिए, अपने, अपने मौकफ को अच्छा बनाने के लिए they will use something like this. मिसाल दे देता हूं आपको, छोटी सी मिसाल।
एक केस अगर होता है कि जी फलां बंदे ने, आज ही मेरी एक दोस्त से बात हो रही थी चाइना में, उसने मुझे बताया कि चाइना के अंदर एक बंदे ने डीप फेक के थ्रू किसी एक बिजनेसमैन को कॉल की और उसका थ्री के फोर मिलियन युआन का नुकसान हो गया। ठीक है, अब जस्ट इमेजिन करें जो लॉयर ये केस लड़ेगा उसको अगर पता ही नहीं होगा डीप फेक क्या है तो वो क्या लड़ेगा। ਇਹ ਤੇ ਉਹ ਹਿਸਾਬ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਹਿ ਕੇ ਲਾਅ ਸਿੱਖਿਆ, ਐਂਡ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਅਗਲੇ ਨੇ AI ਕੱਢ ਲਈ। वो एक जोक है पंजाबी में बड़ा मशहूर है कि ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਲਾ ਕੇ ਕਰਾਟੇ ਸਿੱਖੇ, ਜਦੋਂ ਲੜਾਈ ਦਾ ਵਕਤ ਆਇਆ ਅਗਲੇ ਨੇ ਬੰਦੂਕ ਕੱਢ ਲਈ। तो ये वही हिसाब हुआ कि वो सारी जिंदगी लॉ सीखता रहा, अगले बंदे ने AI निकाल के रख ली। So we need to be on the safe side in that way. Then we need to prepare for future change, changes and ethical challenge. So अगर लॉयर्स की एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूं, जो लोग कहते हैं ना कि मैं अगर AI नहीं सीख सकता तो, अ, मुझे AI क्यों सीखनी चाहिए, तो मैं सिर्फ एक एग्जांपल दिया लॉयर की। अब यहां पे एक स्लाइड मेरी आगे चली गई है, और अगर लॉयर, अगर लॉयर प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग को जानता है ना और AI को थोड़ा बहुत जानता है, he can use AI tools for his job analysis या सर्विसेज जो भी प्रोवाइड कर रहा है। एक छोटी सी मीम मेरे सामने आई थी आज, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं। दिस इज नॉट माइन, ये ऑनलाइन मैंने ली है और रेफरेंस ये नीचे दिया हुआ है बाय द वे। अब मेरी बात याद रखिएगा, ये इसका बॉस है, वो उसको कह रहा है जॉनसन, इसका नाम है Johnson, Johnson, Johnson AI is replacing your job. वो कहता है कि well I am always on time, कहता है मैं तो हमेशा टाइम पे आता हूं, मुझे क्यों निकाल रहे हैं। वो फिर आगे से कहता है can you be a prompt engineer. मतलब ये कि जो जॉब्स जाने वाली हैं अगर वो प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग सीख लेते हैं दे कैन स्टिल सर्वाइव। समझ आई बात की इस पूरी मीम की, और ये इंटरनेशनल लेवल पे बड़ी मशहूर हुई पड़ी है ये मीम, ठीक है। तो आपको समझ आ रही है यहाँ पे कि वो उसे कहता है तुम्हें निकाल दिया जाता है, कहता मैं तो टाइम पे आता हूँ, वो इग्नोर करके कहता है टाइम को छोड़ो, तुम्हें प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग आती है। क्यों? क्योंकि हर कंपनी को जरूरत पड़ने वाली है। अगर प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग लॉयर सीख लेता है तो क्या ही बात है। सो दीज आर थिंग्स। अब बात करते हैं जॉब मार्केट कितनी बड़ी है। 31 जुलाई को ये मैंने स्क्रीनशॉट्स लिए आपके सामने, यहाँ पे दिखाता हूँ लिंक्डइन जॉब सर्च के। मैंने सिर्फ AI लिखा है, AI की जॉब कितनी है जनाब यहाँ पे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दह हजार लाख, एक लाख अठावन हजार पांच सौ चौहत्तर इन यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। कुछ इसमें से रिमोट भी है, पाकिस्तान में बैठ के भी आप कर सकते हैं, कुछ आपके पास ऑन स्पॉट है। तो AI की जॉब्स इतनी है। मैं सिर्फ AI की बात कर रहा हूं, I am not talking about data science, data analysis and big job families, मैं सिर्फ AI की बात कर रहा हूं। नेक्स्ट, यहां पे यूरोप के अंदर यानी कि यूरोपीय यूनियन के अंदर, यूरोपियन यूनियन के अंदर आपके पास 90,434 जॉब आज पड़ी हुई हैं। आप अगर आज डेटा एनालिसिस या AI सीख जाते हैं, you are eligible to apply on 90,000 plus jobs.
उनसे पूछें जो एक स्पेसिफिक डोमेन में है, उनकी पांच छह जॉब्स बड़ी मुश्किल से मिलती हैं एक कंट्री में। सो 90,000 जॉब्स। आप कह रहे हैं AI jobs खा रही है, चलें आगे चलते हैं। यूनाइटेड अरब अमीरेट्स ਸਾਡਾ हमसाया ही है एक किस्म का है, क्योंकि हर बंदा कहीं ना जाए तो दुबई तो चला ही जाता है या यूनाइटेड अरब एमिरेट्स वाली साइड पे तो निकल जाता है। अब वहां पे 370 जॉब अभी पड़ी हैं और आपको पता है दुबई आईटी वालों के लिए या AI वालों के लिए गोल्डन वीजा भी निकाल रहा है या निकाल दिया हुआ है। If if anybody knows, he or she can share. तो वहां पे आप सुकून से वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं if you know AI. Then Pakistan के अंदर AI की जॉब्स एक सौ उनतालीस पड़ी हैं। ये मैं वो बात कर रहा हूं जो मैंने इकतीस जुलाई को देखी थी, उसके बाद भी आगे होंगी। अब आपको बताता हूं कि दुनिया के अंदर इस वक्त सबसे ज्यादा जो जॉब एडवर्टीजमेंट हो रही है वो किन चीजों की हो रही है। ये बाय the way analysis जो है ना बेसिकली 2025 और 2018 का कंपैरिजन है, और जो आपको ब्लू वाली चीज नजर आएगी that is actually increased in 2025, यानी कि कौन सी जॉब 2025 तक बढ़ जाएंगी। सबसे पहले आएगी क्लाउड कंप्यूटर, जिसको क्लाउड कंप्यूटिंग कहते हैं, ठीक है, वो बहुत हैवी होने वाली है। अच्छा जी, बिग डेटा एनालिटिक्स क्या है? Data analytics, data science, big data जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वही सारी चीजें, ये इतनी इंक्रीज कर जाएगी, ठीक है। And then we have internet of things, IoT and so on and so forth. Artificial intelligence यहाँ पे आती है। So machine learning and natural language processing यानी कि एनएलपी एंड एमएल, ये दोनों चीजें बहुत हैवी किस्म की इंक्रीज करने वाली हैं। ऑब्वियसली हमारे पास जो जॉब क्राइटेरिया 2025 तक जो बहुत जल्द आने वाला है, इंक्रीज ही हो रही हैं जॉब्स, कम नहीं हो रही हैं। जो कम हो रही हैं वो न्यू मटेरियल्स की, बायोटेक्नोलॉजी, सॉरी क्वांटम कंप्यूटर इस तरीके से जॉब्स जो हैं ये कम हो रही हैं, बाकी इंक्रीज कर रही हैं। आप अंदाजा लगाएं, इंक्रीज करें या डिक्रीज करें, अगर आप स्किलफुल हैं और एक मौके के ऊपर आपको नब्बे हजार जॉब्स के ऊपर अप्लाई करने का मौका मिल रहा है ओनली इन वन कंट्री। चलो मैं कहता हूं पूरी दुनिया में आप टोटल सौ जॉब्स पे भी अप्लाई कर दो, नब्बे हजार तो बहुत दूर की बात। तो यार इतना तो अल्लाह पे यकीन रखो ना कि कुछ ना कुछ बनेगा आपका। But before that you need to train yourself. वो कैसे करना मैं भी आपको बताता हूं। अब हमारे पास लिंक्डइन लर्निंग के बड़े बड़े कोर्सेज मौजूद हैं, ऑनलाइन फ्री में अवेलेबल है। अब मैं आपको कोर्सेज बताने लगा हूं, अगर आप यहाँ पे नहीं पढ़ना चाहते इस कोर्स के अंदर, जिसकी रजिस्ट्रेशन लिंक जो है मैंने ऑलरेडी चैट में आपको दे दिया हुआ है। जाहिर बात है आप में से काफी लोग हैं जो कहते हैं कि हमने पे नहीं करना इस कोर्स के लिए, हालांकि इसकी फीस उतनी है जितनी एफएससी बच्चे की ट्यूशन फी होती है एक माह की, and you are learning something for forty days. By the way, जो कंपनीज मोस्ट इन 2020 जो रियल लाइफ स्किल्स हैं जो चाहिए उन्हें, वो ब्लॉकचेन ऑब्वियसली वो डिफरेंट सब्जेक्ट है, हमारा सब्जेक्ट नहीं है, क्लाउड कंप्यूटिंग है, analytical reasoning, artificial intelligence, UX design, business analysis, इसमें से तकरीबन तीन से चार जॉब्स जो हैं वो datascience और AI से रिलेटेड हैं।
ठीक है, मतलब ये कि अगर आपको ये स्किल्स आती हैं ना तो आप बहुत आगे हैं। Obviously you need also soft skill, जिसमें कम्युनिकेशन है, बोलने का तरीका है, अपनी चीजों को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, एंड सो ऑन सो फोर्थ। अब आगे चलते हैं। क्यों ये सब कुछ क्यों जरूरी है, मैं आपको बताता हूं। ये एक हार्वर्ड बिजनेस रिव्यूज ने एक पोस्ट की थी इन 2012 में, 2012 में अमेरिका में ये चीज पोस्ट हो चुकी थी कि data scientist the sexiest job of twenty first century, उन्होंने ये बोला था। एग्जैक्टली 2022 यानी कि 10 साल बाद उन्होंने दोबारा से एक कॉलम लिखा, एक पूरा आर्टिकल लिखा, ब्लॉग आप कह सकते हैं, जिसमें उन्होंने बताया is data scientist still the sexiest job of twenty first century? Exactly it is. इस वक्त दुनिया में डेटा साइंटिस्ट बहुत आगे जा रहे हैं। डेटा साइंटिस्ट अगर आप हैं तो आप AI भी जानते हैं, आप मशीन लर्निंग भी जानते हैं, अगर आप AI वाले हैं तो आप डेटा साइंटिस्ट भी हैं, ठीक है। सो जो मैंने कल आपको डायग्राम दिखाई थी, अगर datascience की बात हो रही है, डेटा एनालिटिक्स की, बिग डेटा की, मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग की, we are talking about AI। तो आप खुद सोचें कि अगर ये सेक्सी जॉब है तो सैलरी भी अच्छी खासी होगी, काम भी अच्छा खासा होगा। ऑब्वियसली ये नहीं होगा कि इधरों तुसी कोर्स किया चाली दिनां दा ते दूजे दिन तुहानू जॉब लभ जानी है। I am not saying that. जाहिर बात है, मेरे से अक्सर स्टूडेंट क्वेश्चन करते हैं कि 40 दिन के बाद जॉब मिल जाएगी। भाई रिज़्क देने वाली जात अल्लाह ताला की है, मैं सिर्फ स्किल दे रहा हूँ यहाँ पे और आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से आगे जाना है। अगर मेरे हाथ में हो सभी को जॉब देना, मैं सभी को एक मिनट ना लगाऊं जॉब लेने के लिए, ठीक है। So this is what you need to do. On the soft side, 16 साल पढ़ के तुसी जॉब नहीं ली तो 4 महीने या 40 दिन मेरे को पढ़ के किवें जॉब मिल जाएगी। So you need to improve your soft skills as well, you need to be skillful. अब आप थोड़ा सा टाइम अगर लें अपना, लिंक्डइन पे जाके सिर्फ सर्च करें कि datascience की कितनी जॉब्स हैं, मशीन लर्निंग की कितनी और डेटा एनालिस्ट, ये तीन कीवर्ड्स की कितनी कितनी जॉब्स अवेलेबल हैं अपनी मर्जी के कंट्री में। आपने क्या करना है, लिंक्डइन पे जाना है। लिंक्डइन पे जाने के बाद वहां पे आपने जॉब वाली चीज पे क्लिक करना है। मैं आपको वापस जाके दिखाता हूं, यहां पे जॉब्स आ रहा होगा, वहां पे आपने क्लिक करना है, यहां पे अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और इस जगह के ऊपर आपने अपनी कीवर्ड देना और आपने बताना है कि कितनी जॉब्स इस वक्त अवेलेबल हैं वहां पे। स्क्रीनशॉट नहीं, आपने सिर्फ नंबर दे देना है कि ये कंट्री था, ये मैंने की टर्म यूज की है और इतनी जॉब्स हैं। datascience, मशीन लर्निंग या डेटा एनालिस्ट, ये तीनों या अपनी मर्जी का कोई लगा सकते हैं, जितनी जॉब फैमिलीज हमने देखी।
आप में से काफ़ी लोग इग्नोर कर रहे हैं इस चीज़ को, साथ साथ करेंगे तो आपका फ़ायदा, अदरवाइज इट्स फाइन, क्योंकि ज़ाहिर बात है जितना मर्जी कर लूँ मैं आपको मजबूर नहीं कर सकता, बिकॉज मैं आपका अंकल थोड़ी ना हूँ। चलें, आप में से जितने लोग डर रहे हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना, तो उनको मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से आप लिंक्डइन चलाते हैं। ये मेरी लिंक्डइन का प्रोफाइल है, ये मैं हूँ, ये मेरी लिंक्डइन है, और हम यहाँ पे जॉब्स ढूँढने लगे, ठीक है। यहाँ पे पार्टी हो रही है, यानी वो वाला काम नहीं करना, हम जॉब ढूंढ रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा बर्गर टच ला के, ये जॉब का बटन होता है जिसपे ब्रीफ केस बना होता है, ठीक है। अक्सर औकात ये देखें आइकन भी रियल लाइफ के साथ मैच करते हैं। पुराने जमाने में बाबू बंदा वही होता था जो ब्रीफ केस हाथ में पकड़ के जॉब पे जा रहा होता था ऑफिस में। सो ये ब्रीफ केस पे क्लिक करें, यहाँ पे अपनी स्किल आपने लिखनी है। मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे data science यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर लिखता हूँ। मैंने सिंपल सी ये की टर्म यूज किया यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर। मेरे पास इस वक्त एक सौ आठ हजार जॉब्स हैं, यानी कि एक लाख आठ हजार तीन सौ अठासी जॉब्स। चलें ठीक है, आप कहेंगे कि ये सारे एक्सपीरियंस लेवल हैं, यहाँ पे आप जाएं internship और एंट्री लेवल पे क्लिक करें, still you have a lot of jobs, सैंतीस हजार। आई नो कि आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रिमोट पे क्लिक कर दें, ठीक है। So you still have around पैंतीस सौ जॉब्स के करीब। चलो ठीक है यार, आपने वहां पे नहीं जाना, तो मैं सेम चीजों को ऐसे ही रखता हूँ, मैं ईयू पे आ देता हूँ, European Union, you can see the jobs अठारह सौ छियासठ। अब चलते हैं पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के अंदर रिमोट जॉब्स आपको 94 रिमोट जॉब्स पड़ी हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। मैं data science लिखा हुआ है, AI लिखता हूं तो देखते हैं, ये जी मेरे पास AI की जॉब्स कितनी है, 54। So you can have an idea कि पाकिस्तान के अंदर भी जॉब्स अवेलेबल हैं if you know how to apply. और मैं रिमोट जॉब्स की बात कर रहा हूं, अब बात करते हैं टोटल जॉब्स की। टोटल 70 है। अगर मैं एक्सपीरियंस लेवल जो है वो भी बंद कर दूं, 225। वो लोग जो यूनिवर्सिटी के अंदर अभी भी स्टूडेंट हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं इंटर्नशिप्स करना स्टार्ट करें। बेशक एक रुपया नहीं मिलता आपको, रीजन कंपनी का एक्सपीरियंस मैटर करता है। So here you can click और आपको internship की जॉब्स डिफरेंट मिलना स्टार्ट होंगी। अनफॉर्चुनेटली एक ही पड़ी हुई है इस वक्त। You can also try entry level jobs and then you have around 69 jobs here. और ज्यादातर एक ही कंपनी की आपके पास जॉब्स अवेलेबल होंगी या दो तीन की होंगी। तो ये आपकी फ्रेंचाइज होती है डिफरेंट कंपनीज की। नहीं होता आपको यहाँ पे जॉब नहीं मिलती तो there are many other things. Newspaper देखा करें, अक्सर को जंग न्यूज़पेपर के पीछे आ रही होती थी एड्स, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट्स पे आती हैं एड्स। सो इस तरीके से आप अपनी जॉब्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, राइट जी। ये तो जॉब का तरीकाकार हो गया कि आपने लिंक्डइन पे किस तरीके से फाइंड आउट करनी है और कितनी जॉब्स अवेलेबल हैं। अब हम आगे चलते हैं अपने लेक्चर के अंदर, क्योंकि आज जो चीज हमने क्लेरिफाई करनी है वो है कि जॉब्स अवेलेबल हैं। ये जो लोग कहते हैं ना कि हम जॉब कहाँ पे करेंगे, ये उनके लिए पूरा लेक्चर है।
आप यही नहीं, जिस फील्ड में भी हैं, जिस जॉब को भी कर रहे हैं, आप उसमें ऑटोमेट कर दें किसी भी टास्क को। यार सिंपल सी बात, एक्सेल पे आप रोजाना एक ग्राफ बना रहे हैं तो आप खुद ना बनाए ना, उसको ऑटोमेट कर दें पाइथन के थ्रू। दूसरी चीज, आप स्ट्रेटेजिक इंसाइट्स लें डेटा से और अपने डेटा के बेस पे बोल लें अपने सीनियर्स को कि यार ये देखो, ये डेटा हमें ये बताता है कि हमें इतनी इन्वेस्टमेंट वहां पे करनी चाहिए। आप अपने AI ट्रेंड्स दुनिया में बताएं। अब आपको खुद को पता होगा। अच्छा चलें क्वेश्चन मैं करता हूं, हम में से कितने लोगों को अभी तक नहीं पता चैट जीपीटी क्या है? कोई ऐसा बंदा जिसको ना पता हो चैट जीपीटी क्या है? चलें थोड़ा सा पीछे जाते हैं, आपको कब पता चला था कि चैट जीपीटी क्या है? मतलब आने के कोई दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद। फॉर एग्जाम्पल नवंबर 2022 में आया, तो आपको कब, किस माह में पता चला था? मैं एक मिसाल दी है, आप यकीन माने जिस लैब में मैं हूं ना, आधे लोगों को अभी भी नहीं पता। हम पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी, ये लोग IT में आगे हैं। जो लोग यहाँ पे यूरोपियन लेवल पे या डिफरेंट कंट्रीज के अंदर वो जो जॉब कर रहे हैं वो वही कर रहे हैं, वो अपने फील्ड से बाहर नहीं निकलते। सो मतलब ये है कि आप जिस भी फील्ड में हैं, you should know about this thing, ठीक है। अब जिनको दो माह पहले पता है वो ये अंदाजा करें कि चार माह पहले जो उन्होंने टाइम जाया किया है विदाउट लर्निंग दिस, तो उनका हाल बाकियों से कैसा है, यानी कि उनको अब पता चल रहा है, maybe they are using this for betterment, लेकिन लेट्स सी आगे क्या चलता है। आप इसी AI टूल्स को अपनी प्रोडक्टिविटी इन्हांस करने में और डिसीजन मेकिंग में यूज कर सकते हैं। आप AI एडवोकेट बन सकते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। क्या मतलब? मतलब ये कि यार फलां टूल है इसको यूज करो, फलां टूल है इसको यूज करो। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाते हो, इतना टाइम लगाते हो, ये लो पकड़ो डॉक्टोपस, ओरिजिनल एक टूल है, ठीक है। डेक्टोपस, डेक्टोपस है कि Doctopus, Decktopus I guess, I will see that. और इसके बाद आप, आप कहते हैं कि अच्छा ये काम कर रहे हो, चैट जीपीटी से पूछ लो, कोर्स डिजाइन करना फलां जगह से देख लो, वीडियो बनानी है यार खुद क्यों बना रहे हो, स्टीव AI पे चले जाओ। So there are many tools out there which can help you a lot. अच्छा जी, मैंने ये आपको बताया कि लॉयर्स को क्यों सीखना चाहिए, राइट? आपको पता चल गया कि यार आपको, अगर आप लॉयर हैं तो आपको क्यों सीखना है, अगर आप बायोलॉजिस्ट हैं तो क्यों सीखना है। आपके पास डेटा होगा, आपके पास कोई मॉडल होगा, आपके पास कोई एक ऑर्गेनिज्म होगा, आपके पास बायोडाइवर्सिटी का डेटा हो सकता है, आपने कोई प्लॉट बनाने हो सकते हैं, आपने कोई डेटा विजुअलाइज करवाना हो सकता है, यू कैन लर्न दैट। अब मुझे बताएं कि आप किस फील्ड में हैं and why you want to learn AI, मतलब क्या वजह पड़ गई कि तुसी AI के पीछे आ गए? कोई तो वजह होगी ना, ये तो नहीं होगा कि शर्त रखी थी AI सीखो फिर हाथ मिलेगा।
IT security, prompt engineering, solar power and wind power, electrical engineering, looking for PhD, bioinformatics, wanna change career path to apply AI in applied research. मतलब हर किसी का अपना गोल है, ठीक है। म-, इसी वजह से मैं कहता हूं कि अगर आपका कोई भी गोल नहीं है, तुसी वो बंदे को चलो यार AI करते हैं फिर भी अच्छा है, चल यार है कोर्स करके देख लेने, फिर भी अच्छा है, you are on the right path, let's see. आप एक इन्फॉर्म्ड सिटीजन बनने वाले हैं, क्योंकि दुनिया में जितनी टेक्नोलॉजी हैवी आने वाली है, you will be an informed citizen. मतलब आप एक ऐसे शहरी होंगे जिसको AI का नॉलेज होगा। नहीं समझ आई? मिसाल देता हूं, वो याद है नई नई एलिवेटर चली थी पाकिस्तान के अंदर, वो जैसे खड़े होते थे खुद ब खुद ऊपर लेके जाती थी बंदे को। आधी से ज्यादा अवाम जो हमारे जैसे देहातों से लोग उठ के गए थे सिटीज के अंदर, वो परेशान होते थे, और अभी तक आधे से ज्यादा लोग परेशान होते हैं, डरते हैं, उस पर बैठते नहीं है, खड़े नहीं होते, उन्होंने यही नहीं पता लगता पाँव आगे रखना है कि पीछे रखना है। रीजन क्या है? We are not informed citizen. आगे चलते हैं, आइडेंटिटी मिस इन्फॉर्मेशन, यानी कि अगर दुनिया में क्राइम आपके चेहरे या आपकी आवाज के थ्रू हो गया तो हमें पता ही ना होया AI दा, तो आप क्लेम ही नहीं कर पाएंगे ये मैं नहीं हूं। समझ आई बात की? यानी कि अगर आपकी आइडेंटिटी थेफ्ट हो जाता है, स्कैम हो जाता है, तो आप कैसे उस चीज को डिफेंड कर पाएंगे if you don't know कि AI वहां पे एग्जिस्ट करती है। आप में से कितने लोगों को पता है डीप फेक का? यानी कि यहां पे मैं पढ़ा रहा हूं, मेरी शक्ल पे अमार के बजाय अमारा आके पढ़ाने लग जाए, मतलब दाढ़ी भी गायब हो जाए, ठीक है। समझ आई बात की कि नहीं? मतलब डीप फेक इतना कुछ कर सकती है आपकी सोच से बढ़ के। फिर AI की लिमिट्स को अगर आप जानना ही नहीं पाएंगे, आपको पता नहीं होगा कि AI क्या है, यानी कि मीडिया जो पोर्ट्रे कर रहा है, तुसी तो कहना है जो कह रहे सही कह रहे। मिसाल के तौर पे अब मैं एक बात करने वाला हूं, अल्लाह खैर ही करे, ऑडियो लीक्स होती हैं, जब आपको पता ही नहीं है कि ऑडियो कट हो के AI की बेस पे जिसकी आवाज मर्जी बना दो बन जाती है, तुसी तो कहना है ना यार मैंने खुद सुनी है आवाज उसकी, ले आप झूठ बोल रहे हो, मैंने यार खुद सुनी है। और लोग की साढ़े पाकिस्तान च कसमां भी चुकन लग जानियां उन्होंने, अल्लाह दी कसमें मैं सुनी है। सो the thing is, अगर आपको AI की लिमिट्स का ना पता हुआ, how you can do the things के यार ये जो मीडिया पे न्यूज आई है ये ठीक है कि गलत है, ਤੁਹਾਡੇ वास्ते तो सारा कुछ ठीक है ना, आपको पता ही नहीं होना कि AI कैपेबिलिटी क्या क्या रखती है, ठीक है। एंड then social impact के लिए आप रेडी नहीं होंगे, यानी कि सारी की सारी जॉब ही ट्रांसफॉर्म हो गई है, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग होगी, प्राइवेसी सिक्योरिटी की जॉब, वो जो मैंने तलवार वाली एग्जांपल दी उसी को मद्देनजर रखें कि तलवार पुराने दौर में तो चलो जो पहरा देते थे तलवार रखते थे, ठीक है, अब राइफल आ जाती है। जब AI का दौर आगे आ जाना है तो क्या होना है, सेंसर्स और रोबोट्स ने सारी सिक्योरिटी को हैंडल किया करना है, ठीक है। So we need to be ready for that. आप खुद अंदाजा लगाएं, पुराने दौर के अंदर गार्ड के साथ, अभी भी जो आजकल का दौर है, फैक्ट्रीज में अगर कोई जाता है, कोई मार्केटिंग करता है, उसे पता होगा गार्ड्स के साथ उनकी बड़ी सलामदा होती है, उनका हाथ वो गर्म रखते हैं। ऐसा है कि नहीं? पाकिस्तान में होता है, ट्रेंड है हमारा। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹਿਸਾਬ ਲਾਓ, AI आ गई है और उन्होंने गार्ड को रिप्लेस करके जी वहां पे AI सिस्टम लगा दिया। ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਬਾਹਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਣਾ ਬਾਅਦ ਚੋਂ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ AI ਦਾ ਨਾ ਪਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਬੰਦ ਹੈ ਭਾਜੀ। मतलब आपको पता ही नहीं है कि सिस्टम चेंज हो गया, you need to do something to enter there, या कोई कोड आपको वो देंगे अपॉइंटमेंट के लिए, आप उसको कोड को लगाएंगे, फिर आप अंदर एंटर होंगे, सो ऑन एंड सो फोर्थ। और यहाँ पे ये सिस्टम चलते हैं, खासतौर पे एयरबीएनबी का ये जो हाउसिंग चीजें होती है ना, ये बाकायदा उनके डोर्स के कोड्स होते हैं यहाँ पे वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर। तो अगर आपको पता ही ना हो तो फिजिकल लिंक के बगैर आप देख नहीं पाएंगे, and then at the end appreciate नहीं कर पाएंगे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट को, ठीक है। मिसाल ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜੋ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਅਮਰੀਕਾ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬਣ ਜਾਓ ਫਿਰ ਅਮਰੀਕਾ, ਸਮਝ ਰਹੇ ਬਾਤ? मतलब ਅਗਲੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਚਨੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ, ਜੋ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਅਮਰੀਕਾ ਕਰਾ ਰਿਹਾ, आप नहीं कुछ करना। मीन्स टू से कि हमारे अंदर पोटेंशियल बहुत है, बट हम क्या कर रहे हैं, हर इल्जाम अगले पे लगा लगा के खुद सीख नहीं रहे। So we need to advance in AI. AI में आगे जाएंगे तो कुछ कर पाएंगे। मिसाल के तौर पे अगर पाकिस्तान में कोई बंदा कोई अच्छी इनोवेशन लेके आता है, ਉਹਨੂੰ ਜਾਂ ਤੇ ਕੁੱਟਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੋਰੀ ਵਾਲੀ ਕੁੱਟ, या तो उसे बाहर भेज देते हैं, या वो खुद चला जाता है बंदा बाहर। So reason to say that कि हमारे पास एप्रिसिएशन एप्रिसिएशन नहीं है कि जो बंदा एक AI बेस कोई काम कर रहा है वो वो पैसों के पीछे। मिसाल के तौर पे यार करीम कितनी अच्छी ऐप थी, किसको सेल हुई है आपको पता है? एशिया की सबसे बड़ी डील हुई है आईटी इंडस्ट्री की, करीम और उबर की। उसने क्या किया, उसको जहां से पैसा मिला उसने कहा ठीक है ओके कराओ। So reason to say that there are many things involve in AI. तो हमें जो इसको क्या बोलते हैं, मोनोपोली बोलते हैं, मुझे वो टर्म बिजनेस की सही नहीं याद, लेकिन ये मोनोपोली ही है जो बड़े प्लेयर्स छोटे को आगे आने नहीं देते। मतलब व्हाट्सएप था वो भी मेटा ने खरीद लिया, इंस्टा था वो भी उसके पास है, ठीक है। तो आपका नोकिया वाला हाल होने वाला है if you don't learn AI. At the end why are you learning AI? That is the question that you should write in your notebook now. और आपने इसका आंसर खुद ढूंढना है, मुझसे नहीं आपने पूछना कि मैं AI क्यों सीख रहा हूं या सीख रही हूं। You should write now, लिखें अभी अपनी नोटबुक के अंदर कि आप AI क्यों सीख रहे हैं। कुछ तो आपका मौकफ होगा ना, उस मौकफ के लिए लिख दें प्लीज।
यही बात किसी बाबू शोना मोना ने कही होती ना, सभी ने पेंसिलें पकड़ के लिख रहे होना था। जो लोग कैमरे बंद करके बैठे हैं घूंघट की आड़ में ना AI नहीं सीखी जानी, यकीन माने आप में कॉन्फिडेंस ही नहीं आना किसी के सामने खुद को प्रेजेंट करने का, तो उसे कहना झूठ ही हो जाए किसी के सामने जाना। जरा टेक के छोड़ के बैठे, आपको मजा आएगा पढ़ने का। यकीन माने मैं, मैं चार घंटे पांच घंटे अल्हम्दुलिल्लाह बोल सकता हूँ, लेकिन ऐसे नहीं मैं पढ़ाता होता। ये सिर्फ थ्योरेटिकल पार्ट है स्टार्ट स्टार्ट के अंदर, इस वजह से आपको बता रहा हूँ। ये जो बाद में वीडियो देख रहे हैं वो अभी भी टेक लगा के लेटे हुए पड़े हुए हैं। अब वो सोच रहे होंगे इसने पहले कैसे बता दिया। AI, पाकिस्तानी AI है, ठीक है। अब आप में से प्लीज मेरे से कोई ना पूछे कि मैं जॉब कहाँ पे ढूंढूं, इतनी अपॉर्चुनिटीज मैंने आपको बता दी। आई नो स्किल आपको होना जरूरी है आपके पास। आप यकीन माने किसी किसी कंपनी को अभी तक ये नहीं पता कि उन्हें AI की जरूरत है। वो आपने बताना है कि मैनू रख लो, मैं आ कर देंगा। सो ऐसा दौर भी आने वाला है इंशाल्लाह। ओके जी, आपने लिख लिया होगा ये सब कुछ। अब पॉसिबल एप्लीकेशंस ऑफ AI कौन कौन सी हैं जो अभी आपके सामने नजर आती हैं। ऑटोमेटिक डोर्स, ऑटोमेटिक डोर्स का तो पता है ना, ये AI है, छोटी सी मिन्नी सी AI, ठीक है। ऑटोमेटिक लाइट्स, मतलब ये कि अक्सर बात वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर तो है, पाकिस्तान के अंदर भी है अभी, इंफ्रारेड सेंसर्स की बेस पे या सेंसर्स, मोशन सेंसर्स की बेस पे, सॉरी, आप, आप तो मोशन को सेंस करके ऑटोमेटिकली सर्किट ऑन हो जाता है और लाइट ऑन हो जाती है और बाद में वो बंद हो जाती है। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, तो वॉशरूम के अंदर ऐसी लाइटें लगी होती हैं यहाँ पे, और हम लोगों को आदतें होती हैं मोबाइल यूज करने की वॉशरूम में, ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ। वो ना तकरीबन कोई <laughs> देखा जो बाहर बैठे उनको पता है, तो तकरीबन कोई साठ सेकंड बाद लाइट बंद हो जाती, फिर ਅਸੀਂ ਇੰਜ ਹੱਥ ਹਿਲਾਉਂਦੇ ਫਿਰੀਦਾ, वो चल ਪਿਆ है। सो मोशन लाइट्स यानी कि ऑटोमेटिक लाइट्स। आपकी स्मार्ट वॉच, इसके अंदर सारी AI है, ठीक है। इसका जो मोशन सेंसर है, जो ब्लड शुगर आपकी कैलकुलेट करके दे, वो ਕਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਨ ਚ ਪੰਜ ਦਫਾ ਕਿਹੜਾ ਸੂਈ ਚੁੱਭਦੀ है, वो उसके सेंसर्स है ना जो आपको बताते हैं ब्लड शुगर और बाकी चीजें, ऑक्सीजन लेवल, तो ये सारी AI की बेस पे है, ठीक है। बैकग्राउंड रिमूव की एप्लीकेशन जो ऑनलाइन होती है, जिसमें आप तस्वीर डाल के कहते हैं मेरा बैकग्राउंड रिमूव कर दो इसका, ठीक है, वो वाली सारी एप्लीकेशंस वो भी AI बेस पे चल रही होती है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है जो बड़ा वायरल है, इसके ऊपर हम बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी सभी से रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज कमेंट सेक्शन या, या, अम, चैट के अंदर अपना नाम, अपना फील्ड ऑफ स्टडी और AI आप क्यों यूज करना चाहते हैं वो जरूर लिखिएगा। अभी अपना नाम, field of study and why you want to use AI, मतलब क्यों, कहाँ पे यूज करना चाहते हैं। एक ही मैसेज के अंदर कोमा डाल के, नहीं तो हसन किसी ने लिखा है वो हसन वो ऊपर वाले माले पे पहुंच जाना है, नीचे फिर आपका आ रहा होना कि मैं ये करना चाहता हूँ। सो कोमा डाल के लिखिएगा प्लीज।